तो ये है हमारे ऑर्डर किए हुए लेयर्स के स्किन जो डायरेक्टली आ चुके हैं techburar के फैक्ट्री से हमारे घर। दो स्किन्स मैंने ऑर्डर किए हैं, एक आईफोन टेन आर और दूसरा आईफोन थर्टीन एक मेरे लिए, एक मेरी वाइफ के लिए। मेरी वाइफ के लिए जो वाला किया है वो सरप्राइज है क्योंकि उसको पता नहीं कौन सा कलर है, क्या है वगैरह वगैरह। तो सबको अप्लाई करेंगे, चलिए फटाफट चेक करते हैं। तो कार्डबोर्ड पैकेज के अंदर थे ये जो अंदर वाला जो पैकेज है लेयर्स की तरफ से, ये पैकेज काफ़ी अच्छा है, रंगीला अतरंगी वाला एकदम कलरफुल पैकेज है। इसके अंदर सबसे पहले आपको स्किन्स देखने को मिल रहे हैं एंड उसी के साथ कुछ पेपर वर्क्स है, वो थोड़ी देर बाद में चेक करूँगा कि क्या है। अभी तो फिलहाल दो स्किन्स, जैसे मैंने पहले भी कहा, एक टेन आर जो ये वाला ग्रेफिटी स्किन है जो मुझे ज़्यादा पसंद आ रहा था जब मैंने वेबसाइट में देखा था, और ये सेकंड स्किन जो वाइफ के लिए है, ये आईफोन थर्टीन का स्किन है। अभी तो फिलहाल साइड बाई साइड मुझे ये वाला ज़्यादा पसंद आ रहा है, बट तब जब मैंने खरीदा था वेबसाइट में तो मुझे ग्रेफिटी वाला ज़्यादा पसंद आया था। बट चलो जब स्किन अप्लाई करेंगे उसके बाद फाइनल रिजल्ट देखेंगे कि फ़ोन में ये कैसा लग रहा है। आ, मैं सोच रहा हूँ पहले मैं टेन आर का जो स्किन है वो अप्लाई करूँ क्योंकि वो ज़्यादा ईजी होगा अप्लाई करना, क्योंकि थर्टीन वाले में बहुत ज़्यादा कटआउट्स हैं तो एक एक करके अप्लाई करना ज़्यादा डिफिकल्ट मुझे लग रहा है। अब ये पेपर वर्क्स देख लेते हैं एक बार क्या है ये। आ, हे यू, अच्छा तो ये एक इंट्रोडक्टरी एक मतलब आ, होता है ना कॉम्प्लीमेंट्री जैसा एक लीफलेट है, और उसी के साथ एक है जहाँ पे शायद कुछ टिप्स वगैरह दिए हैं कि कैसे अप्लाई वगैरह करना है, ऐसे कुछ लग रहा है मुझे ये वाला। मैंने कुछ वीडियोज़ वगैरह भी देखे थे तो कुछ ऐसा ही मिलता है इसके अंदर, और एक क्लोथ भी दिख रहा है मुझे। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे कुछ अप्लाई वगैरह करने के इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, और शायद आप कोई ट्यूटोरियल वगैरह देख सकते हो, शायद कुछ techburar का वीडियो वगैरह का लिंक शायद वो होगा। अब ये फाइबर क्लॉथ की क्वालिटी मुझे डिसेंट लगी, मतलब इतनी अच्छी नहीं लगी मुझे, बट डिसेंट क्वालिटी है। और एक बार बता दूं आगे बढ़ने से पहले, जो पैसे मुझे पे करने पड़े हैं वो इन टोटल शायद सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास दो स्किन्स के। मतलब एक एम आर पी जो था वो ग्रेफिटी वाले का फोर नाइन्टी नाइन था, और वो जो आईफोन थर्टीन वाला जो पिंक कलर का आपने देखा वो शायद फोर नाइन्टी नाइन था, नहीं वो थ्री थ्री नाइन्टी नाइन था। थोड़ा डिस्काउंट वगैरह मिला तो वो ओवरऑल मुझे सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी का पड़ा। तो सबसे पहले हम टेन आर को यहाँ पे फटाफट पॉलिश करते हैं, क्योंकि पॉलिश करके ही लगाना है, वरना अगर आ, कोई ज़्यादा पहले डस्ट पार्टिकल रहेगा तो उसका जो ग्लू है शायद वो उखड़ सकता है। तो इसीलिए सबसे पहले मैं अच्छे से पॉलिश कर लेता हूँ। उसका फाइबर क्लॉथ मुझे इतना अच्छा क्वालिटी नहीं लगा, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा वाइप्स जो होता है बेबी वाइप्स, उससे मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है, और उसके बाद मैं उससे पोंछ लूँगा ताकि आ, कोई भी अगर स्टिकी पार्टिकल जो मेरे फ़ोन में पहले से लगा है तो वो निकल जाए। तो फटाफट हम इसे पोंछ लेते हैं। और जब मैं ये काम कर रहा था ना, मेरे दिमाग में एक बात आई कि भाई ठीक है, मतलब जो स्किन है उसमें टेक्सचर वगैरह है, बट ओवरऑल मुझे तो कवर यूज़ करना ही है ना, विदाउट कवर तो मैं यूज़ नहीं कर सकता, तो फिर टेक्सचर का तो कोई लेना देना रहेगा नहीं, सिर्फ जो लुक है वो थोड़ा चेंज होगा। और मेरे केस जो है वो भी ट्रांसपेरेंट केस है, तो इसका लुक जो है वो मतलब इंटैक्ट रहेगा, ऐसा नहीं है कि उसका लुक जो है वो पूरा पूरी ख़त्म हो जाएगा। तो ये मेरा फ़ोन रेडी हो चुका है, फटाफट स्किन को अप्लाई करेंगे। अब स्किन को अप्लाई करने से पहले मुझे थोड़ा सा नर्वसनेस हो रहा है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आ, मतलब अगर अलाइनमेंट ठीक तरीके से ना हो तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। मतलब टेम्पर्ड ग्लास जो मैंने फ़ोन के परचेज़ किए थे वो शायद फिफ्टी रुपीज़ में मैंने परचेज़ किए थे, और अच्छे क्वालिटी के थे बाय द वे, मैं सच बता रहा हूँ। फिफ्टी रुपीज़ में मैंने डिसेंट क्वालिटी के स्क्रीन प्रोटेक्टर्स यूज़ किए हैं और वो अगर ख़राब लग जाता ना तो भी दुख होता है। अब ये तो भाई पाँच सौ रुपये का प्रोडक्ट है तो ये तो भाई बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात है कि अलाइनमेंट जो है वो इसकी गलत ना हो जाए। तो चलिए पहले थोड़ा सा मैं पार्ट ओपन कर लिया, अब इसको मैं अलाइन करता हूँ आराम से। अलाइन करना मतलब इतना इजी नहीं है ऑब्वियसली, क्योंकि आपको हर एक जो सेक्शन है उसको ध्यान से बिठाना पड़ेगा। इसका जो कैमरा का कटआउट है उसको भी बहुत ही ध्यान से आपको एकदम परफेक्टली बिठाना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक भी अलाइनमेंट ख़राब होती है ना तो मतलब शॉर्ट टाइम में आपको लगेगा कि थोड़ी सी अलाइनमेंट ख़राब हुई है, बट जब आपका पूरा का पूरा अप्लाई हो जाएगा ना स्किन, उसके बाद आपको पता चलेगा कि भाई नीचे तक आते आते ना पूरा कम से कम दो तीन मिलीमीटर तक खसक खसक सकता है, तो वो एक टेंशन वाली बात हो जाती है। तो इसलिए जब भी आप अप्लाई करो तो मेक श्योर कि आप हर एक चीज़ जो है वो परफेक्टली अलाइन करो, उसके बाद ही पूरा अप्लाई करना, वरना मतलब शुरुआत में तो आपको सब सही लगेगा बट ख़त्म होते होते बहुत हट जाएगा वो जगह से। मेरे मेरे साथ बहुत बार हो चुका है ये, मतलब स्किन के साथ तो नहीं हुआ है, ज़्यादातर ये चीज़ें स्क्रीन प्रोटेक्टर के साथ हुई है मेरे साथ, तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है मेरे को उस चीज़ का। तो अभी तो फ़िलहाल मुझे लग रहा है कि ये अलाइंड है एंड ठीक लग रहा है, मतलब थोड़ा सा खिसका है ये तो लेफ़्ट की तरफ, मुझे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा लेफ़्ट की तरफ खिसका है, बट इतना तो होगा ही, मतलब आप एकदम परफेक्ट तो हो नहीं सकते। अगर आप होना भी चाहते हो तो कम से कम आपके चार पांच स्किन्स तो पहले बर्बाद होंगे, उसके बाद आपकी परफेक्शन जो है वो ठीक ठाक होगी। तो अभी के लिए फ़िलहाल इसको पूरा का पूरा अप्लाई कर लेता हूँ मैं। जो लोगो है वो मुझे लग रहा है कि डिसेंट इनफ जो इसकी अलाइनमेंट बैठी है कि लोगो जो है वो पूरा बहुत सही तरीके दिख रहा है, बट मेरे को डर है एंड तक जाते जाते लेफ्ट राइट थोड़ा खिसक जाएगा। ये मेरे साथ हमेशा होता है, तो इस चीज़ को लेके मैं थोड़ा सा नर्वस हूँ। और ये मैंने पूरा अप्लाई कर दिया और जैसे मैं सोच रहा था वैसे ही सेम आप देख सकते हो कि नीचे की तरफ थोड़ा सा अलाइनमेंट जो है वो खिसक चुका है लेफ्ट की तरफ, आ, मतलब आप मेरे लेफ्ट की तरफ, आपके राइट की तरफ। तो ये जो चीज़ है मुझे थोड़ी सी दुख है इसकी चीज़ की, बट अब क्या कर सकते हैं इस चीज़ को। तो मैं मतलब दोबारा से मैं अगर इसको निकाल के लगाऊंगा तो शायद इसकी ग्लू की क्वालिटी ख़राब हो जाए, तो इसको ऐसे रहने दूंगा मैं, मतलब इसके साथ ज़्यादा मैं छेड़छाड़ नहीं करूँगा। दिखने में ओके ओके लग रहा है, मतलब जैसे मैंने पहले जब मैंने वेबसाइट में ये देखा था ग्रेफिटी वाला ये जो, तो मुझे लग रहा था कि भाई ये तो बवाल लगेगा, बट फ़ोन में लगाने के बाद मुझे इतनी खुशी नहीं है। मतलब एक्चुअली अगर जो और एक दो मॉडल्स वहाँ पे थे वो अगर मैं लेता तो शायद इससे बेटर होता। तो एक बात मैं और बता दूं कि वेबसाइट में जो लुक है उसके अकॉर्डिंग आप बिल्कुल मत जाना, मतलब वहाँ पे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, बट यहाँ पे डिसेंट मतलब उतना अच्छा नहीं लगेगा। वैसे पर्सनल प्रेफरेंस है कि कितना अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है, मेरे को डिसेंट लग रहा है, मेरे को इतना अच्छा नहीं लग रहा। कवर भी मैंने यहाँ लगा दिया है और कवर लगाने के बाद तो मुझे लग रहा है कि भाई ठीक है, मतलब ठीक है, मतलब ठीक है, ठीक है, ऐसा कोई ओवर द टॉप नहीं है, बट ठीक है। अब बारी आती है आईफोन 13 वाले की। अब आईफोन 13 वाला जो आ, सीन था वो ज़्यादा से ज़्यादा मैंने जो रिकॉर्डिंग है वो स्टार्ट नहीं करी थी, तो वहाँ पे एक दिक्कत हो गई थी मेरे साथ।
बट प्रॉब्लम पता है आईफोन 13 में मुझे जो लगा, क्योंकि उसमें मल्टीपल कट्स हैं और ऊपर का जो कैमरे के साइड में जो कट है ना वो इतना थिन है, इतना पतला है कि वहाँ पे फटने का डर है। मतलब अगर आप थोड़ा भी ज़्यादा प्रेशर दे दोगे ना वहाँ पे, तो मैं एकदम गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आपका स्किन जो है वो फट जाएगा वहाँ पे। इसीलिए बहुत ही सावधानी से धीरे धीरे आप अपना स्किन जो है वो अप्लाई करना camera कटआउट के सामने, क्योंकि camera कटआउट बहुत बड़ा है, उसके अंदर में अलग सा पार्ट है जो आपके स्किन का पार्ट है, वो इजीली लग जाएगा, बट दिक्कत आएगी आपका वो पतले वाले जगह में। अब camera होल के सामने और दो छोटे छोटे यहाँ पे गोल गोल स्किन दिए हुए हैं, बट मुझे लगता है कि इसको लगाने में ना इसका जो लुक है वो और भद्दा हो रहा है। तो पहले मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, बट जब मैं हटा दूंगा ना तो आप बिफोर एंड आफ्टर का बताना मुझे। मुझे लग रहा है कि ये कटआउट्स जो हैं वो ऐसे रहें तो ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं दिखने में। अगर आप इसके अंदर की स्किन का वो जो वाला पार्ट है ना, छोटा वाला पार्ट, वो लगाते हो ना तो ये ज़्यादा घटिया लग रहा है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा ये वाला लुक। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, अंदर वाले जो छोटे छोटे जो सर्कल कटआउट्स हैं उनको मैं हटा दे रहा हूँ, क्योंकि वो मुझे सच बता रहा हूँ बहुत ही बेकार लग रहे हैं। और अच्छी बात पता है इस स्किन की मुझे एक बात अच्छी लगी कि इसका जो ग्लू है ना वो ज़्यादा स्टिकी नहीं है। मतलब जैसे मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ, इसका मतलब ऐसा नहीं है कि कोई गम या फिर कोई भी ग्लूई सब्सटेंस जो है वो स्क्रीन में आपका लग जाएगा और वो बड़ा चिप चिप करेगा, ऐसा नहीं है। बिल्कुल ही उसका ग्लू जो है उससे अच्छा क्वालिटी है, ये तो मैं मानूंगा कि उसकी ग्लू की क्वालिटी अच्छी है। और ये वाला जो थर्टीन का जो स्किन था ना, इसकी अलाइनमेंट भी काफ़ी अच्छी हुई थी। मतलब मेरे वाले फ़ोन से इस वाले फ़ोन का अलाइनमेंट जो था वो ज़्यादा बेटर तरीके से हुआ था। इसीलिए मैंने बोला कि मैं टेन आर में पहले लगाऊंगा, क्योंकि उससे थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगा, तो फिर जब मैं आईफोन थर्टीन का लगाऊंगा तो वो डिसेंट इनफ लगेगा। तो ये स्किन भी लग गया यहाँ पे। अब हम फटाफट केस डालेंगे कि केस के ऊपर से ये कैसा लग रहा है। ऑब्वियसली बात है केस के ऊपर से तो आपको टेक्सचर फील नहीं होगा, बट ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो लुक ऑब्वियसली चेंज हुआ है और ठीक ठाक लग रहा है दिखने में। फाइनली स्किन वगैरह सब अप्लाई कर दिया है, ऐसे टेक्सचर वगैरह मुझे डिसेंट लगा, मतलब इतना भी ओवर द टॉप नहीं है, ठीक ठाक है, थोड़ा एक्सपेंसिव भी लगा। अब फाइनली रिव्यू लेता हूँ वाइफ से ही, उसको कैसा लगा अपना वाला।
ओके, तो देखने में तो ये ठीक लग रही है क्योंकि लुक भी इसका चेंज हुआ है, लेकिन तुमने चार सौ रुपये बताया तो चार सौ रुपये के हिसाब से मुझे ये थोड़ा महंगा लग रहा है। और बाकी जो तुम ये टेक्सचर की बात करो तो कवर लगने के बाद तो ये ऐसे टेक्सचर वगैरह कुछ महसूस ही नहीं हो पा रही है। तो I think ये इसका प्राइस थोड़ा ओवर द टॉप है।
सो गाइज यही थी आज की वीडियो, I hope sure आपको अच्छी लगी होगी, और ऐसे और वीडियोस के लिए फटाफट सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें।